चैनल The Exam Times में आप सभी का स्वागत है। आज आपके लिए 67 BPSC से रिलेटेड जो भी अति महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उसका हम सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो भी इस 67 के लिए तैयारी कर रहे होंगे उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सीरीज रहने वाली है। तो दोस्तों, यदि आप इस 67 BPSC के लिए आप यदि तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो अति महत्वपूर्ण रहेगी और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपको यहाँ पर कराया जा रहा है, जो कि previous year question रहने वाला है और भी आपको डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज का आपको इसमें दिया जाएगा, जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे। आपका इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम जो क्वेश्चन आपको कराने जा रहे हैं वो आपको इतिहास से रिलेटेड रहेगा। इसके बाद हम ज्योग्राफी से भी कराएंगे, आपको साइंस से कराएंगे, जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा रहता है उसी अनुसार आपको कराया जाएगा क्वेश्चन सीरीज। तो चलिए आज का हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपको इसमें पाँच सेकेंड का टाइम दिया जाएगा, तो आप जो भी आपका आंसर होगा आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ताकि आपको प्रैक्टिस होता रहेगा, जो भी आप रिवीजन, क्विक रिवीजन हो जाएगा। इसके पर्पज़ से आप लोग के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो दोस्तों, ये आज का फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या बोला गया है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन आने वाला, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? तो इसका ऑप्शन आपका है डियाज, सेकंड आपका ऑप्शन रहने वाला है B Vasco da Gama, C option है आपका अल्मीडा, डी अल्बुकर्क। आपके लिए पाँच सेकेंड है, आप पाँच सेकेंड में आप आंसर हमें कमेंट कर सकते हैं, ताकि आपका प्रैक्टिस होता रहेगा, रिवीजन होगा, क्विक रिवीजन। तो इसका हम आंसर देख लेते हैं। तो इसका जो आंसर रहने वाला है वो अल्मीडा रहने वाला है। इसके बारे में हम कुछ शॉर्ट डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो है अल्मीडा, फ्रांसिस्को ड अल्मीडा का जो कार्यकाल रहा था वो आपका 1505 से 1509 ईस्वी तक इसका कार्यकाल रहा था। और ये 1505 ईस्वी में भारत आया था। उसके बाद इसने 1509 ईस्वी में अल्मीडा ने टर्की, गुजरात तथा मिस्र के जो संयुक्त सेना है उसको पराजित करके द्वीप पर अधिकार कर लिया था। द्वीप पर कब्जा करके ये बहुत ही शक्तिशाली बन गया था। और इसमें जो आपका ये, ये कुछ और भी फैक्ट है, जैसे कि आपका सत्रह मई सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा, इसके बारे में बात कर लेते हैं। वास्को डी गामा ने जो भारत पहले आया था पश्चिमी तट पर, कालीकट बंदरगाह पर, तो इसने जो समुद्री मार्ग की इसने खोज की थी, खोज की थी कि भारत का जो समुद्री मार्ग है वो किस तरह से है कि, तो सबसे डिगामा ने ही कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। इसके बाद आपका 1509 ईस्वी जब अल्मीडा का शासनकाल खत्म हो गया था, तो 1509 ईस्वी में आपका Alfonso the Albuquerque, Alfonso Alfonso the Albuquerque जो है वो आपका वाइसराय बन गया था। उसके बाद यहाँ आया था। तो चलिए हम सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन आपका है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? आप हमें को आंसर आप कमेंट कर सकते हैं, पाँच सेकेंड का आपको टाइम है। तो दोस्तों इसका जो आंसर रहने वाला है वो आपका बी रहने वाला है, यानी कि सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में जो इस डच ईस्ट इंडिया कंपनी है वो अपनी फैक्ट्री को पटना में स्थापित की थी। ये आपका प्रीवियस, ये आपका PYQ की जो है सिक्सटी फिफ्थ BPSC का प्री का ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये इसका जो Bpsc ने आंसर बी बताया था सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। थर्ड क्वेश्चन हम देख लेते हैं। तो दोस्तों आपके लिए जो थर्ड क्वेश्चन रहने वाला है वो आपका है सत्रह सौ साठ ईस्वी का प्रसिद्ध वांडीवास का जो युद्ध अंग्रेज़ों को द्वारा लड़ा गया था वो किसके खिलाफ लड़ा गया था? आपका जो ऑप्शन है वो पहला है फ्रांसीसी, बी है स्पेन, सी मैसूर, डी कर्नाटक और उपयुक्त में से कोई नहीं और उपयुक्त में से एक या एक से अधिक है। ये ऑप्शन आपका है, आप हमें कमेंट करिए। तो दोस्तों इसका जो आंसर आने वाला है वो फ्रांसीसी जो वांडीवास का युद्ध है अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसियों के खिलाफ लड़ा गया था। इसमें हम कुछ और फैक्ट की बात कर लेते हैं, जैसे इसमें अंबर युद्ध जो हुआ था वो आपका सत्रह सौ, इसमें आपका अंबर युद्ध जो हुआ था वो आपका सत्रह सौ उनचास ईस्वी में आपका अंबर युद्ध हुआ था। प्लासी के युद्ध की बात कर लेते हैं तो प्लासी का युद्ध आपका सत्तावन सौ, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया था। वांडीवास का युद्ध हम बात कर लेते हैं तो ये आपका सत्रह सौ साठ ईस्वी में आपका लड़ा गया था। दोस्तों अंबर का युद्ध जो सत्रह सौ उनचास ईस्वी में लड़ा गया था वो मुजफ्फर जंग चंदा साहब तथा फ्रांसीसियों की जो संयुक्त सेना थी वो, वो वेल्लूर के समीप अंबर नामक एक स्थान है जो कर्नाटक के नवाब अबरुद्दीन को पराजित करके उसकी हत्या कर दी गई थी, यानी कि अंबर नामक जगह पर लड़ा गया था, इसलिए वहाँ पर ये अंबर का युद्ध दिया गया था। इसमें आपका जो प्लासी का युद्ध हुआ था जो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था वो अंग्रेजों तथा अंग्रेज थे और उसके बंगाल के जो नवाब सिराजुद्दौला थे उसका मध्य में लड़ा गया था। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं वांडीवास का जो युद्ध है वो आपका सत्रह सौ साठ ईस्वी में लड़ा गया था और ये फ्रांसीसियों के मध्य में लड़ा गया था। तो इसका जो आंसर रहने वाला है यहाँ पर फ्रांसीसियों के बीच रहने वाला है। और इसमें हम बक्सर का युद्ध भी देख लेते हैं जो कि आपको सत्रह सौ साठ ईस्वी में लड़ा गया था और ये आपका मीर कासिम अवध के नवाब शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय जो था और का जो संयुक्त सेना था उसमें और अंग्रेजों के मध्य में लड़ा गया था। आपके लिए फोर्थ क्वेश्चन जो है वो है उस क्षेत्र की पहचान करें जहाँ से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। तो ऑप्शन आपका है A Bihar, B Gujarat, C Bengal, D Madras.
तो दोस्तों इसका जो आंसर रहने वाला है वो आपका ए रहने वाला है, यानी कि बिहार से हम जो है वो अंग्रेज़ लोग थे, यूरोपवासी लोग, उनको अधिकतम जो अफीम और सुरा वहाँ से प्राप्त होता था बिहार से ही। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो भी क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं वो एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। यहाँ पर हम फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। रंजीत सिंह ने जो सुप्रसिद्ध कोहिनूर का हीरा था वो जो प्राप्त किया था, किससे प्राप्त किया था? शुजा उद्दौला से, जमा शाह से, दोस्त मोहम्मद से, शेर अली से। इनमें से किससे प्राप्त किया था? तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, जैसे आपका रिवीजन होता रहेगा। तो दोस्तों इसका जो आंसर रहने वाला है वो शाह शुजा रहने वाला है, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही है। इसमें क्या हुआ था, जो अहमद शाह अब्दाली का साम्राज्य का जो भाग था पंजाब, वो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में जो उसका मृत्यु होने के बाद मुल्तान, कश्मीर और छोटे छोटे जो भी हिस्सा था उसको छोड़कर सभी हिस्सा पर है तो सिख मत जो सिख लोग थे उनका अधिकार हो गया था। तो इधर आपका अफगानिस्तान, अफगान जो था उसका आंतरिक लड़ाई भी चल रहा था, जिसके कारण वो सब अपने में ही व्यस्त था लड़ाई करने में। और इधर अठारह सौ ईस्वी में आपका अहमद शाह अब्दाली का जो बेटा था शाह जुल शाह शुजा काबुल जो है वो गद्दी पर बैठ गया, क्योंकि उधर अफगानों के बीच लड़ाई चल रहा था तो ये लोग अपना बैठ गया, उसकी कब्जा कर लिया। उसके बाद जो शाह शुजा का जो भाई था शाह महमूद, वो अपना क्या किया कि फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से अठारह सौ नौ ईस्वी में अपना भाई को रिप्लेस कर दिया, यानी कि विस्थापित कर कर स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। अब शाह शुजा था वो उसने काबुल राज प्राप्त करने के लिए उसने रंजीत सिंह से सहायता मांगी, तो उन्होंने मदद की और उसको गद्दी वापस मिल गया। और उस, और उसने कोहिनूर हीरा है वो मतलब ये रंजीत सिंह को भेंट की थी। तो यहाँ पर इसका जो ऑप्शन रहने वाला है वो शाह शुजा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो बिहार से किसने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह? इसका ऑप्शन ए है Khan Bahadur Khan, B Kunwar Singh, C Tatya Tope, D Rani Ram Kumari. तो आप हमें पाँच सेकंड का वक्त है, आप कमेंट कर सकते हैं, जैसे आपका प्रैक्टिस होता रहेगा, बार बार रिवीजन करने से आपको भी याद होता रहेगा। दोस्तों ऐसे ही सीरीज आपको देखने के लिए मिलते रहेगा The Exam Times पे। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका पीडीएफ का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो आंसर रहने वाला है वो कुंवर सिंह रहने वाला है। दोस्तों यहाँ पर हम कुंवर सिंह के बारे में कुछ और भी फैक्ट देख लेते हैं। तो जो कुंवर सिंह थे वो बिहार के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व कर रहे थे और ये बिहार के आरा जिले से संबंधित था। इन्होंने अंग्रेज के विरुद्ध झंडा बुलंद किया था और इनको जो है बिहार का सिंह के नाम से भी जाना जाता था और इन्होंने शाहाबाद जिले में अंग्रेजों की सत्ता का तख्ता पलट किया था।
और इन्होंने जो विद्रोह की जो नेतृत्व किया था वो बिहार से होते हुए रोहतास, मिर्जापुर, रीवा, वंदा, वांदा और लखनऊ तक भी ले गए थे। मतलब इन, इन्होंने मेन रूप से लेकिन बिहार में नेतृत्व किया था। कानपुर से जो नेतृत्व किए थे वो नाना साहब ने किया था। लखनऊ से जो बेगम हजरत महल है उन्होंने लखनऊ से नेतृत्व किया था। फैजाबाद से नेतृत्व करने वाले मौलवी अहमदुल्ला थे, उन्होंने फैजाबाद से नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। और दिल्ली से बेगम जीनत महल है उन्होंने किया था, जो वाइफ थी, मतलब पत्नी थी अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह की, उनकी वाइफ थी बेगम जीनत महल, उन्होंने दिल्ली से अगुवाई की थी। और इनका जो मृत्यु हो गया था कुंवर सिंह का, वो आपका छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी में कुंवर सिंह की मृत्यु हो गई थी। और इनका जो जन्म हुआ था वो सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में जन्म हुआ था जगदीशपुर में। कुंवर सिंह जो राजा थे, राजा थे कहाँ के, तो ये आपका ऑप्शन है A Hamirpur, B Dhirpur, C Jagdishpur और डी रामपुर। तो दोस्तों ये आंसर जो रहने वाला है वो आपका जगदीशपुर रहने वाला है। प्रीवियस क्वेश्चन में हम इसके फैक्ट के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है एट नंबर, इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? तो आप, आपका पहला ऑप्शन है नाना साहेब कानपुर, बी बेगम हजरत महल लखनऊ, सी मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद, बेगम जीनत महल दिल्ली और उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक, एक या एक से अधिक है। दोस्तों टाइम अप होता है। तो इसका जो आपका आंसर रहने वाला है वो आपका ई रहने वाला है, यानी कि नाना साहब जो थे वो तो कानपुर से इन्होंने नेतृत्व किया था, बेगम हजरत महल लखनऊ से किया था, मैं मौलवी अहमदुल्ला जो थे फैजाबाद से इन्होंने नेतृत्व किया था और बेगम जीनत महल वो दिल्ली से नेतृत्व किए थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को। तो इसमें जो, तो इसका आंसर आपका उपयुक्त में से सभी होगा, ये सभी लोग सभी सक्रिय रूप से भाग लिए थे। चलिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये आपका ऑप्शन है अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव, हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने आदमी तथा पैसों से अंग्रेजों की मदद की थी। बी आपका ऑप्शन है अठारह सौ सत्तावन, यहाँ पर मिस्टेक हो गया है, चार लिखा गया है, तो आप इसको सुधार कर लीजिएगा। यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव, हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों आदमियों से अंग्रेज़ों की मदद सिर्फ पैसे से अंग्रेज़ों की मदद की थी, पैसों से नहीं की थी, मतलब आदमियों से की थी, पैसों से नहीं की थी। सी का देख लेते हैं क्या बोला गया है यहाँ। अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव, हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने पैसे से अंग्रेजों की मदद की थी। यहाँ पर बोला है पैसों से मदद की थी, आदमी से नहीं की थी। फिर डी ऑप्शन बोल रहा है आपका अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव और हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने अंग्रेजों का विरोध किया था। तो यहाँ पर आपका जो आंसर रहने वाला है, पाँच सेकंड का वक्त है।
इसका आंसर आपका ए रहने वाला है, यानी कि अठारह सत्तावन में दरभंगा, डुमराव, हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने अंग्रेजों की जो मदद की थी वो आदमी यानी कि अपने आदमियों की मदद, आदमियों की सहायता एवं पैसों से दोनों से मदद की थी, मतलब अपने आदमियों को भी दिया था। यहाँ पर टेन नंबर हम क्वेश्चन देख लेते हैं। टेन नंबर में क्या बोला गया है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा था? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है Danapur, B Patna, C Ara, D Muzaffarpur और ई मुंगेर। यहाँ पर ए ऑप्शन दिया गया है डी और ई, बी दिया गया है ई केवल ई, और सी बोला गया है केवल डी, डी में बोला गया सी डी ई तीनों। तो दोस्तों इसका जो आंसर आने वाला वो आपका बी रहेगा, ई रहेगा, यानी कि मुंगेर। और ये ऑप्शन के अनुसार आपका देखा जाए तो बी रहेगा जो कि केवल ई, तो यानी कि मुंगेर जो था किसी प्रकार से वो प्रभावित नहीं हुआ था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, इस अछूता रहा था। तो यहाँ पर जो दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर है, इन सभी जगह अठारह सौ सत्तावन का प्रभाव पड़ा था विद्रोह का। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस तरह का सीरीज़ चलाया जाएगा। आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो आप हमें कमेंट करिए, लाइक करिए और वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हमें मोटिवेशन भी मिले और आप हमें सपोर्ट भी कर सकते हैं। आप सब्सक्राइब कर कर हमें सपोर्ट कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करिए एवं अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप लोगों तक पहुंचा सकूं। और ये जो वीडियो है आपको सिक्सटी सेवन से रिलेटेड जो भी वीडियो होगा सभी सब्जेक्ट से वो आपको एग्जाम तक प्रॉपर ढंग से पहुंचाया जाएगा, तो आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाला है। तो दोस्तों हम नए वीडियो में मिलते हैं, नए जो भी आपका सब्जेक्ट रहने वाला है। अभी हम इतिहास को ही लेकर चलने वाले हैं सिलसिलेवार ढंग से, तो उसके बाद आप ताकि आप लोगों का प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, उसके बाद हम दूसरे सब्जेक्ट पर बोलेंगे, या फिर आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, सजेशन भी दे सकते हैं किसी और सब्जेक्ट के लिए, तो हम उसे भी करवाया जाएगा। जो भी आपको महत्वपूर्ण जो भी क्वेश्चन रहेगा इंपॉर्टेंट उस पर कराया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में और भी संभावित प्रश्नों के साथ।